नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का PathFinder पर। पिछले लंबे अरसे से हम लोग देखते आ रहे हैं कि यूरोपियन यूनियन के द्वारा अपनी एनर्जी ट्रांजिशन के प्रोसेस को शुरू किया गया है, जिसमें कि वो फॉसिल फ्यूल्स को फेज आउट करना चाहते हैं, जैसे ऑयल हुआ, गैस हुआ, इनको फेज आउट करते हुए रिन्यूएबल एनर्जी में ट्रांजिशन करने का प्रयास कर रहे हैं। बल्कि इसको लेकर उन्होंने अपने टारगेट्स को भी बहुत ज्यादा एडवांस कर लिया है, बहुत ज्यादा बढ़ा लिया है। इसी के चलते कतर के द्वारा एक तरीके से यूरोपियन यूनियन को चेतावनी दे दी गई है। उन्होंने बड़े ही सिंपल शब्दों में कहा है कि ज्यादा रिन्यूएबल रिन्यूएबल करेंगे अगर आप, तो उस केस में जो गैस की सप्लाई है वो बंद हो सकती है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कतर के जो एनर्जी मिनिस्टर हैं मिस्टर साद अल काबी, इन्होंने यहां पर कहा that Qatar warns Europe of gas shortages in switch to renewables. बल्कि इतना ही नहीं, इन्होंने साथ में यह भी कहा कि पिछली सर्दी में आपको उतनी तकलीफ नहीं आई बिकॉज असल में उतनी सर्दी पड़ी ही नहीं, और इसीलिए आपको लग रहा है कि हम लोग गैस के बगैर अपने देशों को चला सकते हैं। लेकिन इन्होंने कहा the worst is yet to come for Europe because energy shortages अभी कम नहीं बल्कि बढ़ने वाली हैं, और जिस साल सर्दी पड़ेगी आपको उस साल समझ आ जाएगा कि गैस की कितनी ज्यादा रिक्वायरमेंट होती है। बात करेंगे इस पूरी स्टोरी के बारे में, कतर के द्वारा ये जो चेतावनी दी गई है ये क्या कहा गया है उसको भी समझा जाएगा, और यूरोपियन यूनियन यहाँ पे किस तरीके से गलत है दोस्तों वो भी आपके सामने डिस्कस किया जाएगा। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं यहाँ पर दिए गए Telegram Channel के माध्यम से फॉलो कर सकते हैं। लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है, वहां पर जाकर के इसको आप लोग डाउनलोड भी कर सकते हैं। ऑल्सो Unacademy ने इस बार भी पिछले साल की तरह दोस्तों 333 लर्नर्स की मदद की है इस UPSC CSE एग्जाम को क्लियर करने में। अगर आप भी चाहते हैं कि आपका भी नाम फाइनल लिस्ट में आए तो आप भी Unacademy से अपनी तैयारी को शुरू कर सकते हैं। अग्निपथ बैच जो है ये अनाउंस हो चुका है, जो कि 1 जून से बेसिकली शुरू होने वाला है। इसमें अगर आपने एनरोल नहीं किया है तो एनरोल कर सकते हैं। इसका प्राइस केवल और केवल सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये रखा गया है। शुरू होने में मात्र 4 दिन बाकी हैं। अगर आपने इसको चेकआउट नहीं किया है प्लीज़ चेकआउट कीजिए। Prelims, Mains सभी की जो लाइव क्लासेस हैं वो इसमें आपको अवेलेबल होने वाली हैं। साथ ही में इसमें आपको टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल करवाई जाने वाली है। साथ ही में इसमें दोस्तों जो हिंदी बैच है वो भी शुरू होने वाला है, जो कि 15 जुलाई से शुरू होगा, और इसमें भी आप लोग मेरा कूपन कोड ANIUPSC इस्तेमाल करते हुए एनरोल कर सकते हैं। दोनों ही कोर्सेज में एनरोल करने का जो लिंक है वो नीचे आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। ऑल राइट, तो यूरोपियन यूनियन आपको मालूम होगा कि ये एनर्जी ट्रांजिशन के चलते, ग्रीन एनवायरनमेंट की मांग के चलते बेसिकली फॉसिल फ्यूल्स को फेज आउट करने के प्रयास में लगा हुआ है।
जिसमें कि इन्होंने बल्कि एक कैंपेन भी चलाई है, that is fit for 55 campaign. Now इसी के चलते आज से दो महीने पहले एक इंपॉर्टेंट मीटिंग हुई थी जिसमें कि उन्होंने अपने टारगेट को और ज़्यादा एडवांस कर लिया। यहाँ पर जो टारगेट्स थे वो बेसिकली इन्होंने क्या करे, ये टारगेट्स जो 2030 में इन्होंने रिन्यूएबल एनर्जी के टारगेट्स थे उसको एडवांस करते हुए साढ़े बयालीस परसेंट कर दिया कि हम लोग जो 27 नेशंस हैं ईयू में, उसमें जितनी भी एनर्जी जनरेट होने वाली है साढ़े बयालीस परसेंट का जो एनर्जी जनरेशन है वो रिन्यूएबल टेक्नोलॉजी से होनी चाहिए, जैसे कि विंड एनर्जी या फिर सोलर एनर्जी। ये टारगेट बाय द वे पहले 32% था जिसको कि इन्होंने बढ़ा करके 42.5 किया है, और इसमें भी इन्होंने ये भी कहा है कि हम इसको 2.5% और बढ़ा सकते हैं, यानी कि 45% तक भी हम इसको लेके जाने का पूरा प्रयास करेंगे। टारगेट का डेट जो है वो वही 2030 रखा गया है, उसको इन्होंने नहीं छेड़ा है। इसी मुद्दे पर बेसिकली कतर के द्वारा अब जवाब दिया गया है। जो लोग कतर के बारे में नहीं जानते, ब्रीफली बता दूं दोस्तों, कतर जो है छोटा सा देश है लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट देश है। यहाँ पर आपको दिखाना भी चाहूँगा, ये आप यहाँ पे इस मैप में देख पाएंगे। सऊदी अरेबिया के बाहर जो ये छोटी सी चोंच निकली हुई है ना, ये कतर है और यहाँ पर इसका कैपिटल दोहा है। पिछले साल काफ़ी सुर्खियों में रहा था, फीफा का वर्ल्ड कप भी हमें यहाँ देखने को मिला था। एंड सरप्राइजिंगली वैसे तो ये छोटा सा देश है लेकिन दोस्तों कतर दुनिया का world's biggest producer of LNG माना जाता है। लिस्ट में आप देख लीजिए, कभी ऑस्ट्रेलिया होता है कभी कतर होता है, ये नंबर वन नंबर टू में छोटी बहुत ऊपर नीचे बात होती रहती है। कई बार कतर होता है कई बार ऑस्ट्रेलिया होता है। और इनफैक्ट ये छोटा सा देश जो है ये बहुत भारी मात्रा में पैसा निवेश कर रहा है। It's investing tens of billions of dollars to boost its capacity to 126 million tons a year by 2027। Current capacity 2021 का आंकड़ा है 107 मिलियन टन है, इसको बढ़ाते हुए ये लोग 126 मिलियन टन बेसिकली लेकर जाना चाहते हैं। तो इन्होंने, इनके जो एनर्जी मिनिस्टर हैं, they have warned Europe of gas shortages अगर आप रिन्यूएबल्स को जल्दीबाजी में स्विच करते हैं। इनके स्टेटमेंट को ध्यान से सुनिए, काफी ज्यादा सुलझा हुआ, काफी लॉजिकल स्टेटमेंट है। इन्होंने कहा there is going to be a big shortage of gas in the future, predominantly because of the energy transition push that we would say is very aggressive. ये स्टेटमेंट साद अल काबी के द्वारा दिया गया है। साथ ही में इन्होंने कहा कि देखिए ये चीज जो आप कर रहे हैं वो इतनी जल्दीबाजी में नहीं करना चाहिए, because economic stability and environmental responsibility ये दोनों चीजें म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है। मतलब कि जो यूरोपियन यूनियन कर रहा है वो केवल एनवायरमेंटल रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझ रहा है लेकिन इकोनॉमिक स्टेबिलिटी को समझने का प्रयास नहीं कर रहा। इन्होंने कहा कि you have to have both, दोनों को साथ लेकर चलना होगा तभी जाकर के विकास और संरक्षण दोनों हो पाएंगे। इनफैक्ट इसी फोरम में, इसी मंच पे सऊदी अरेबिया ने भी कतर को यहाँ पे समर्थन दिया, कहते हुए कि सऊदी के counterpart Prince Abdul Aziz bin Salman, he said policy makers जो कि यूके में हैं और ईयू में हैं, they have had blinkers on, मतलब कि वो देख ही नहीं रहे हैं। उनको लग रहा है कि बहुत जल्दीबाजी में हम लोग ऑयल एंड गैस को फेज आउट कर देंगे और इसको बड़ी जल्दी से हम लोग रिन्यूएबल एनर्जी से रिप्लेस कर देंगे, क्लीन एनर्जी से रिप्लेस कर देंगे, लेकिन this is easier said than done. बल्कि कतर ने यह भी कहा कि फिलहाल जो गैस प्राइसेस डाउन आए हुए हैं ना, यूरोपियन यूनियन को ये लग रहा है कि बिकॉज गैस की डिमांड कम है इसीलिए गैस प्राइसेस डाउन है। दोस्तों गैस प्राइसेस की बात करें, पिछले साल ये अपने हाईएस्ट एवर लेवल्स को टच किया था। जो गैस का प्राइस है ये ऑलमोस्ट 350 के आसपास पहुंच चुका था। अभी दोस्तों ये 25 टू 30 के बीच में घूम रहा है। ऑब्वियसली इसका जो प्राइस है वो काफ़ी गिर गया है, 1/10 ऑलमोस्ट नीचे आ चुका है, मतलब जो टॉप था। लेकिन यहाँ पर भी ईयू गलत है बिकॉज डिमांड असल में गैस की कम नहीं हुई है। ये गैस का प्राइस जो नीचे आया है, जो फिलहाल पहले बड़ा भी था वो इसलिए था because of the Russia Ukraine thing, लेकिन जो नीचे आया है वो इसलिए आया है बिकॉज इस साल की जो सर्दी थी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में वो ज़्यादा गंभीर सर्दी ही नहीं पड़ी और चाइना में ग्रोथ काफ़ी डाउन थी because of the COVID nineteen lockdowns. यही कारण की वजह से गैस का प्राइस कम था क्योंकि इकोनॉमीज में स्लो डाउन था। इन्होंने कहा कि if and when the economy comes back in 2024 the worst is yet to come. Again targeting EU, इन्होंने कहा कि आपके तो हालात बहुत खराब होंगे बिकॉज आपके यहाँ जो सर्दी पड़ती है फिर आपको गैस की भारी शॉर्टेज पड़ सकती है। इनफैक्ट ईयू ने कहा कि डिमांड कम नहीं हुई है, डिमांड तो बल्कि बढ़ी हुई है और इसीलिए हम लोग इतने बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स को एक्सपैंड करने की बात कर रहे हैं। इन्होंने कहा हम तो लोगों को हायर कर रहे हैं जो कि लोगों के साथ जाकर के नेगोशिएट कर रहे हैं। हम लोग इतने बिजी हैं कि हमारे पास लोगों की कमी पड़ रही है कि हम लोग किस किस कंट्री के साथ जाकर के नेगोशिएट करें। ये देखिए आपके सामने ही है दोस्तों, पिछले साल नवंबर 2022 में दुनिया की सबसे बड़ी मेगा डील साइन करी गई थी। World's longest gas supply deal was signed with China by Qatar. 60 billion dollar की डील थी जो कि चाइना की जानी मानी कंपनी साइनोपेक के साथ साइन करी थी with LNG from the projects from 2026। आने वाले 2-3 साल में ये डील के तहत गैस सप्लाई होनी शुरू हो जाएगी। ये भी आप देख सकते हैं, कतर ने कहा था कि 4 मिलियन टन एलएनजी एनुअली भेजी जाएगी बिकॉज चाइना में इतनी ज़्यादा डिमांड आने वाली है। अब ना तो यहाँ पे चाइना बेवकूफ़ है, ना ही यहाँ पे कतर बेवकूफ़ है। चाइना ने इतना पैसा अगर लगाया है तो कुछ सोच समझ के लगाया होगा, क्यों वो लोग इतना सारा एलएनजी को सोर्स कर रहे हैं। जस्ट कल परसों की खबर है, दुनिया के वो देश जो कि गरीब माने जाते हैं, जिनके पास पैसे की कमी है, वो लोग भी एलएनजी को खरीदने की कोशिश कर रहे हैं बिकॉज दे ऑल्सो रियलाइज कि इसका उनको काफ़ी फ़ायदा है। इंडिया के केस में आप लोग जानते ही हैं कि हमारी जो gas authority of India limited, ONGC वगैरह वगैरह, ये कितनी तेज़ी से, कितनी अग्रेसिवली अलग अलग देशों के साथ, केन्या, लैटिन अमेरिकन देश हुए, अफ्रीका के और कई सारे देश हुए, जहां पर जाकर के एलएनजी की डील्स को पक्का करने की बात करी जा रही है बिकॉज रशिया से हमारी आने वाली जो एलएनजी है वो प्रॉपरली नहीं आ पा रही है। और एक चीज़ जो समझ के बाहर है वो ये है, पिछले साल की बात है जब सर्दी अभी शुरू नहीं हुई थी तो यूरोपियन यूनियन ने कतर को डिमांड किया था कि प्लीज़ हमें एलएनजी दे दो। इनफैक्ट यूरोप ने यह कहा था कि क्योंकि जो नॉर्ड स्ट्रीम वाली पाइपलाइन है वो टूट चुकी है तो हम चाहते हैं कि आप लोग हमें एलएनजी दे दो।
इनफैक्ट यूरोप ने ये तक कहा था कि जो एलएनजी आप एशिया के देशों को भेजते हैं ना, उनको ना भेजो, हमारी तरफ डाइवर्ट कर दो। उस टाइम पे कतर ने काफ़ी करारा जवाब दिया था। उन्होंने कहा था कि देखिए हम लोग गैस प्रोडक्शन को बढ़ा रहे हैं, ट्रेडिंग ऑपरेशंस को बढ़ा रहे हैं बिकॉज ग्लोबल डिमांड बढ़ रही है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम लोग एलएनजी सप्लाईज को डाइवर्ट करेंगे। जो सप्लाई हमने कमिटमेंट करी हुई है कि एशियन बायर्स को देंगे वो यूरोप को नहीं जा सकती है। इनफैक्ट इन्होंने कहा so the volume that will go to Europe is what has been assigned. ये पिछले साल अक्टूबर महीने की बात है। But as far as taking from Asian buyers to take to Europe that will not happen. मतलब कि एशिया से यूरोप की तरफ गैस को डाइवर्ट नहीं किया जाएगा। कहीं ना कहीं आई फील कि शायद जो ये कतर के द्वारा दिया गया पहला स्टेटमेंट था उसी के चलते यूरोपियन यूनियन उसी का बदला ले रहा है कि वो जानबूझ के इस रिन्यूएबल के टारगेट्स को बढ़ा रहा है, बिकॉज ये चीज़ इतनी सस्टेनेबल नहीं है। और अगर आप देखें भी तो प्रॉब्लम इज कि जी हाँ, अल्टीमेटली हमें एनवायरनमेंट में सस्टेनेबिलिटी की तरफ ही मूव करना है, बट उसका एक ग्रेजुअल प्रोसेस होगा। It will take lots and lots of years. Again जो इनके द्वारा स्टेटमेंट दिया गया है कि इकोनॉमिक स्टेबिलिटी और एनवायरमेंटल रिस्पॉन्सिबिलिटी को हैंड इन हैंड लेकर चलना पड़ेगा, अगर केवल एक को आगे लेकर चलेंगे दूसरा कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा। दोस्तों आपकी इस पूरे के पूरे मुद्दे को लेकर क्या राय है मैं जरूर जानना चाहूंगा। कमेंट सेक्शन ओपन है, वहां पर जाकर के कमेंट करिए। जाने से पहले बताना चाहूंगा दोस्तों, आज के दिन यूपीएससी का एग्जाम होने वाला है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ कर लीजिए। इस एग्जाम की प्रॉपर फुल एनालिसिस आपके सामने हम लोग लेकर आने वाले हैं PathFinder चैनल के माध्यम से, और इसमें आपको कंप्लीट पेपर वन की एनालिसिस अवेलेबल करवाई जाएगी। इसके अलावा अगर आप अगले साल की तैयारी कर रहे हैं तो अग्निपथ की Prelims टेस्ट सीरीज लाई गई है। तीन हज़ार रुपये में आपको Prelims की टेस्ट सीरीज और पच्चीस सौ रुपये में आपको मेंस की टेस्ट सीरीज अवेलेबल करवाई गई है। इसके भी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल करवाए गए हैं। Thank you so much for listening, stay tuned and.